तो आज हम बनाएंगे एगलेश जब्राखेट तो हमें एगलेश जब्राखेट के लिए तो हमें देखे देखे लगेंगे हाफ कप जही, हाफ कप ओयल और ती फूर कप शुगर पाउडर और वन कप मैदा और मिल्क और कोको पाउडर देटी स्पून बेकिंग सोडा बेकिंग पाउडर और ये वैडिला एसेंस जली अब बनाना शुरू करते हैं तो पहले हम कोको पाउडर में कोड़ा सा मिल्क डाल देंगे अधर में इसको मिल्क्स कर लेंगे तो देखिये ये रड़ी हो जुटी हैं तो देखिये ये रेडी हो जुटी हैं। जो हम बेड़ी को एक बाउन में दालेंगी और इसको में दालेंगी और इसको इसमे ओल दालेंगी अब हम इसमे शुगर पाउरे डालेंगी और इसको मिक्स कलेंगी और इसको अच्छे से मिक्स कलेंगी और इसको इसको अच्छे से मिक्स कलेंगी तो हम इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है अब हम उसमें मैजा डाल देते हैं और हम इसमें बेकिन फोडर डाल देते हैं एक चुमर्च बेकिंग पाउडर डाल लेते हैं वेलीन एसेंस का इसे है और हम इसको मिला लेते है की पाउडर टुमाडर लेते हैं पाउडर शुम्हाइच अपाउडर लेते हैं यह तो अपाउडर लेते हैं 10-15 में तर अच्छे से बीट कलेंगे और इसको अलग बाउल में रिकाल लेंगे तो देखें हमने इसको अलग बाउल में रिकाल लिया है अब हम जो हमारा कोको पाउडर था हम उसको डाल दिते है अलग इसको मिला लेते है इसे आपकर जो बेटर है वो इता ही जाड़ा होना चाहिए तो अगर बटर पेपर हो तो आप बटर पेपर भी लगा सकते हैं तो चले अब हम जोनों बेटर को इसमें डाल देते है तो चले अब हम केक की बेटर को डाल देते है किनत तो ऑर गौरा रहाँ हम जब हम जगित विते हैं किन जचर अबसके जब हम गंट रहाँ नहीं तो हम इसी तरह से केक के बेटल को डार दे रहेंगे जैसे के के अच्छा दे रहे हैं तो हम इसी चरीके से सारे डालेंगे एक बार वाइट और एक बार ब्लैक तो देखिए हमने बड़र डालिया है अब मैं अपनी ममा की है इसको थोड़ा डिजाइन देटी हूँ हम इसे अंगर के साइट से बार की किया रफ डिजाइन बनाएंगे हमने डिजाइन बना लिया है तो अब हम इसको गैस में बिठाते हैं तो चले अब हम इसे बेक करते हैं हमने इंचे नमक डाल दिया है तो चले हमें गैस की तेज करके दस में तक बेक करते हैं और सिम करके थर्टी मेंट तक केक को बेक कर लेंगे तो हमारा चीप रडी हो जाएगा तो अब इसे टाग देते हैं तो रेखें हमारा जबरा के रडी हो चुका है तो अगर आपको मेरा यूद्य पुसन ना बावा लाइक और शेर आशे असे लग किसेगा तो बाव दो सो में तागी हुट पाई